Hi guys, welcome to my channel Learn with Farah. Guys, आज मैं जो वीडियो लेके आई हूँ वो है कि इंग्लिश कैसे तुरंत फटाफट बोली जाए। अगर आप हाउसवाइफ़ हैं, आप ज़्यादा पढ़ी लिखी नहीं हैं और कोरोना के चलते बच्चे घर पर हैं, तो उनको आप कैसे इंग्लिश सिखा सकती हैं, कैसे उनसे english me bat कर सकती हैं ताकि वो इंग्लिश भूले ना आगे चलकर, क्योंकि घर पे खेलना कूदना होता है तो इंग्लिश बच्चे भूल जाते हैं। तो आप इस तरह इंग्लिश पढ़ा सकती हैं घर पे बच्चों को। मान लीजिए बच्चे को लिखना है, तो अगर आप बोलेंगी लिखो, तो आप इंग्लिश में बोल सकती हैं राइट। राइट यानी कि लिखो, साफ साफ लिखो, राइट नीटली। बस दो वर्ड का ये सेंटेंस है, आप लिख सकते हैं राइट नीटली, बोल सकती हैं साफ साफ लिखो। पढ़ो, बच्चा पढ़ नहीं रहा है या फिर रीड करना है उसको, तो आप बोलिए रीड। रीड यानी कि पढ़ो, रीड यानी कि पढ़ो। वन वर्ड सेंटेंस है, बहुत ही ईजी है, आप प्लीज़ इसको ट्राई कीजिए। ज़ोर से पढ़ो, read loudly. Read loudly, loudly यानी कि ज़ोर से पढ़ना और रीड पढ़ना, ज़ोर से पढ़ो, रीड लाउडली। डू करो, काम है उसको करना है तो आप बोलिए do, do it, इसे करो। डू यानी कि करना, करो। होमवर्क करो, अब बैठा है बच्चा तो आप उसको बोल रही हैं होमवर्क करो, तो आप इसको इंग्लिश में बोल सकती हैं डू होमवर्क, डू होमवर्क. जल्दी करो, बच्चे बहुत सुस्त सुस्त रहते हैं ना होमवर्क करने के टाइम, तो आप बोलिए हरी अप, हरी अप यानी कि जल्दी करो। ये सब सेंटेंसेस आप रट लीजिए, बहुत ही इजी है। बोलना, बोलो, स्पीक, बोलो, स्पीक। बच्चा, बच्चे को अगर आप बोल रही हैं बोलो तो स्पीक, और बच्चा बहुत धीरे बोल रहा है तो आप उसको बोलिए ज़ोर से बोलो, that means speak loudly. Loudly यानी कि ज़ोर से, तेज़ आवाज़ में। लुक, लुक यानी कि देखना, लुक देखना, देखो, लुक। किताब देखो, look at the book, look at the book. बच्चा इधर उधर देख रहा है तो आप बोल सकती हैं किताब देखो, लुक एट द बुक। हिलना, हिलना यानी कि मूव, मूव करना, हिलना, बच्चे बहुत हिलते हैं, तो इसको आप कैसे सेंटेंस में यूज़ करेंगे, तो इसका है हिलो मत, डोंट मूव, डोंट मूव, मत हिलो, हिलो मत, डोंट मूव। बैठना, बैठने को बोल रहे हैं तो आप बच्चों को बोलिए सिट, बैठना यानी कि सिट।
अब सेंटेंस में देखते हैं इसको। ठीक से बैठो, सिट प्रॉपरली। ठीक से बैठो, सिट प्रॉपरली। प्रॉपरली यानी कि ठीक से बैठो, हिलो मत, don't move, sit properly. Hand writing, अब लिखावट को बोलते हैं हैंड राइटिंग। काफ़ी बार बच्चों की हैंड राइटिंग अच्छी नहीं बनती है तो उसको आप कैसे बोल सकते हैं बच्चे को इंग्लिश में? लिखावट सुधारो, improve your hand writing. Improve यानी कि सुधारना, इम्प्रूव your hand writing. ये सब बहुत ही छोटे छोटे सेंटेंसेस हैं जो जो कि आप याद करके बच्चों से बोल सकते हैं। तो गाइज़ ये बहुत ही छोटा सा वीडियो था, आप प्लीज़ इसको पूरा देखें और शेयर करें ताकि मैं और भी वीडियोस बना के लेके आऊँ। And guys thanks a lot for watching.